मेरवायो नमस्कार जैमाता की तुला राशी और तुला लग्न कैसे होते हैं जातक रजोगुणी सुभाव काम त्रिकोन से जन्म होता है ना तो रजोगुणी सुभाव होता है उची ख्वाइशे रहती हैं उची उम्मीदे होती हैं उची महत्वा कांचाएं लेकर के ये जो तुला राशी के व्यक्ति है ना ये जीते हैं मैंनों भाईयों तुला राशी का जो भी जातक है बड़े संतुलित मस्तिस्क का होता है संतुलित और सठीक निर्णय लेने की छमता भी होती है हलकी चीज़ें पसंद नहीं करते हैं काम और भोग की लालशा इनमें जन्म जात होती है इन पर किसी तरह का दबाव नहीं बनाया जा सकता है दबाव बना करके इनको अपने बश्में नहीं कर सकते हैं प्रेम से भले हो जाए और इनके जीवन में इनकी फेलियरिटी किस वज़े से होती है इस पर गौर करिए रहन शहन और कारे छेतर वहाँ पर ये निरंतर परिवर्तन प्रेमी होते है अब जब परिवर्तन प्रेमी कोई होता है तो स्वाभाविक रूप से आईस्थिरता रहती है उसके जीवन में तो अगर जीवन में तुला राशी का व्यक्ति इस्थिर होना चाहता है वेल सेटेल्ड होना चाहता है तो परिवर्तन एक हद तक उचित है निरंतर परिवर्तन की भावना रखना अपने कारे छेत्र में अपने रहन सहन में अपनी सोच में आपको कहीं न कहीं अस्फल कर देता है मेरों बायों इस वीडियो में चर्चा होगी तुला राशी तुला लगनवालों के लिए नमंबर माह के भविश्य फलकी उनके व्यक्तितों पर चर्चा होगी सावाजिक परिवेश पर चर्चा होगी आर्थिक व्यवस्थाओं पर चर्चा होगी उनकी नौकरी के लिए चर्चा होगी उनकी ब्यापारी की स्थितियों पर चर्चा होगी प्रेम संबंधों पर चर्चा होगी प्रतियोगी परिच्छा की तैयारी कर रहे है तो क्या करना चाहिए क्या संभावनाएं बनती है उस पर चर्चा होगी कुछ सुजाओ भी देने वाला हूँ और वो भी बताने वाला हूँ कहां हुआ इस माह आपका सवभाग्य और कहां है आपका चैलेंज किस भाव से आपको सवभाग्य की प्राप्ति होने वाली है और किस भाव पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है क्योंकि चुनावतियां तो उसी भाव से आने वाली है सुभ तारीखें बताऊंगा असुभ तारीखें बताऊंगा सुभ तारीख हैं यानि उनमें आप कम प्रया से सफलता प्राप्त कर सकते हैं और असुभ तारीख हैं जिन पे आपको बचना होगा बैनों बाईयों मैं हूँ पड़े दिनेश नारायन पांडे और आप देख रहें अपना लोक प्रिये चैनल ग्रह बाड़ी बैनों बाईयों नवंबर माह में आपका जो प्रवेश हो चुका है कुछ उम्मीदों के साथ कुछ महत्वा कांचाओं के साथ मन में अभी दूइधा है कि ये महत्वा कांचाएं ये अर्मान पूरे होनेवाले हैं कि नहीं होने वाले हैं तो बैनोवाईयों खुशी मनाईए कि इस महीने आपके अर्मान, आपकी महत्वा कांचाएं, आपकी उम्मीदें सत्व प्रतिशत पूरी होने वाली हैं क्योंकि आपका जो सौभाग्य है वो आपके भाग्य भाव पर है यानि इस माह भाग्य का पूरा सपोर्ट आपको मिलने वाला है बैनोवाईयों ग्रहों का गोचर आपके काफी हित का है प्रेम संबंधों का लाभ मिल सकता है धर्म का लाभ मिल सकता है कुछ दान पूर्णे कर सकते हैं कुछ पारिवारिक लाभ मिल सकता है कुछ मित्रों के द्वारा लाभ मिल सकता है सामाजिक पृतिष्ठा आपकी बृध्धी होगी आश्वरे की वर्धी होगी ये सारी चीज़ें आपके जीवन में इस माह आने वाली है भाई बहनों का भी पूरा सहयोग मिलेगा सामर्थे मिलेगा उनका बल मिलेगा नौकरी करते हैं वहाँ भी बहुत अच्छा रहने वाला है चलिए बिस्तार से बताता हूँ आपको बचना किन चीज़ों से चाहिए वह भाई ये बहुत महतोपूर्ण है इस पर ध्यान दे लीजिए एक तो वानी के दुर वचनों से बचना चाहिए आप अपनी वानी पर थोड़ा सा नियंत्रन रखें क्योंकि तुला राशी के जातक प्राया वानी का प्रभाव ज़्यादा दिखाते है और कभी कभी अनावश्यक अनरगल बातें कहते हैं तो वानी के प्रियोक से बचें ओवर टॉकिंग से बचें दुर वचनों से बचें भाई बंधुओं के बीच में अगर कहीं कोई मैं वैमनष्य पनप रहा है तो उससे भी बचने का प्रियास करिए उसको दूर करने का प्रियास करना चाहिए चोट सपेट से बचना चाहिए वाहन के प्रियोग में बहुत सावधारी रखने की ज़रुत है शरीर में बात व्रद्धी हो सकती है बात विकार हो सकता है इसके प्रती भी सतर करहने की ज़रुत है मानशिक क्लेश इस महीने थोड़ा सा आपको परिशान कर सकता है भैनों भाईयों इस महीने अगर देखें तो इम्म्यून सिस्टम आपका थोड़ा सा वीक नजर आ रहा है अब इसकी वज़े से होगा क्या कि मौसमी बीमारियों से आप प्रभावित हो सकते है वात व्याधियों से प्रभावित हो सकते है गले और सीने के संक्रमन से आप प्रभावित हो सकते है तो यहाँ थोड़ा सा आपको बचने की आवश्यक्ता है और सतरक रहेंगे तो बचे रहेंगे मैंनों आर्थिक विवस्थाओं पर इस महीने की चर्चा करें तो तो राज पच्छ से धन सम्मान मिल सकता है यानि आप कोई फाइल आपकी गवर्मेंट के विभाग में लोन को ले करके है या किसी विश्यक को ले करके है जहां से आपको फाइदा मिल सकता है तो इस महीने आपको लाभ मिलने के चांसेज हैं उस शेतर से एक आधिक स्रोतों से धन लाभ हो सकता है अगर आपने कई योजनाओं में कहीं न कहीं सोच रखा है और कहीं इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो वहाँ से भी लाब आपको इस माह मिलने वाला है इस महां आप कुछ attempt जादा करने वाले हैं कुछ पराक्रम जादा करने वाले हैं जिससे भी आपको धन प्राप्ति की संभावनाय बनती हैं हाँ इस महीने आपको share 60 लाटरी जैसे शार्टकट रास्तों से बचना चाहिए क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा मुझे आपको नुकसान मिलता दिख रहा है तो यहाँ पर आपको बचना चाहिए बैंक बैलेंस की स्थिती पर देखा जाए तो बहुत परिवर्तन नहीं हो रहा है बैंक बैलेंस घटने वाला नहीं है थोड़ा बहुत ब्रद्धी होगी लेकिन इस महीने खर्चे आपके बहुत ओवर रहने वाले हैं अब जब खर्चे जादा रहेंगे ही तो स्वाभाविक है कि बचत की स्थितिया उतनी अच्छी नहीं हो पाएंगी बैलों भाईयों खर्चे नियंत्रित करने का प्रयास आपको करना चाहिए नौकरी की बात करें तो जो भी नौकरी में है सरकार से लाभ मिल सकता है धन सम्मान मिल सकता है कुछ प्रोमोशन की स्थितिया बन सकती है उच्चा अधिकारी आपके फेवर में रहने वाले हैं आपके कुलीक्स भी फेवर में रहने वाले हैं और नियाए विभाग में जो हैं विशेश रूप से बता रहा हूँ कि जो नियाए विभाग से जुड़े हुए लोग हैं उनको बहुत अच्छे लाभ इस महीने मिलने वाले हैं ब्यापार में देखा जाए तो ब्यापार की व्रधिकर में है यानि आपका इंक्रीजिंग आडर में ब्यापार की सितियां रहने वाली हैं और कभी कभी आकश्मिक रूप से भी आपके ब्यापार की व्रधि हो सकती है कला से जुड़े हुए ब्यापार, संगीत से जुड़े हुए ब्यापार, गायन वादन से जुड़े ब्यापार, ये अच्छे लाब दे सकते हैं वकालत के छेतर में जो फौजदारी के वकील है जो वकील फौजदारी के मामले देखते हैं उनको भी बहुत अच्छा लाव इस महीने मिलने वाला है और राजनीति से जुड़े हुए जो लोग है बहनों भाईयों उनको भी बहुत अच्छा लाव इस महीने मिलने वाला है राजनीति में अगर आप संघर्ष करते चले आ रहे हैं तो ये नवंबर माह में किसी अच्छे पद की प्राप्ति आपको राजनीति में होगी ही होगी प्रयास करिएगा पारिवारिक और दामपत्य जीवन की बात करें बहनों भाईयों तो माता पिता बंधु मित्र ये सब आपका हित चाहते हैं आपका भला चाहते हैं तो आपको भी इनके प्रती जुम्मेदार होना चाहिए और इनसे अच्छे संबंध बने रहें इसलिए प्रयास भी करना च जनों से वाईर का भाव अपने दिमाग से हटाना चाहिए सत्रूं का मान मर्दन करने में इस माह आप सच्छम रहेंगे कोई भी सत्रू आपके सामने सर नहीं उठा पाएगा जीवन साथी से पूरा सहयोग मिलेगा पूरा लाभ मिलेगा आर्थिक लाभ मिलेगा और अगर उनके जीवन साथी आपकी पतनी अगर नौकरी में हैं सर्विष में तो उनकी भी आयवरधी के संकेत दिख रहे हैं प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों में कुछ खास विशेस नहीं दिख रहा है क्योंकि पंचम भाव में स्वग्रही शनी नीरस्ता प्रदा करता है कहीं न कहीं प्रेम संबंधों में नीरस्ता व्याप्त होती है मैं रुभाईयों प्रतियोगी परिच्छाओं की बात करें तो यह महिना विद्यार्थियों के लिए कुछ विशेस उपाय करने वाला है क्योंकि साधारण रूप से देखा जाए तो पढ़ाई में मन लगना तुला राशी के जो जातक हैं उनका इस समय पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है मन उचाट हो रहा है भ्रमित हो रही है बुद्धी कंफ्यूज्ड हो रहे हैं और ऐसे में प्रतियोगी परिच्छा में सफलता मिले तो स्वाभाविक रूप से संदिक दता है तो यहा उपर से सात बार उतारिए और प्रवाहित कर दीजिए क्योंकि ये बुद्धी भ्रमित होने कि स्थिक्डि यंदि कंफ्यूज्ड की स्थिप पढ़ाई में मन ना लगने की स्थिति पुजा पाठ में मन ना लगने की स्थिति यह कहीं- bu आपके लिए अच्छी नहीं रहने वाली है कि बनवाईयों सुझाओ की बात करें तो इस महीने आपको मिध्या अभिमान से बचना चाहिए धार्मिक ताका पालन करें धार्मिक बने कुछ तीर्थ्यात्राय करें कुछ मंदिरों में दर्शन करें और विशेश रूप से अपने स्वास्ते के प्रति सचेत रहें कोई ऐसी घटना भी घट सकती है जो मन से आपको कस्ट दे दे तो वहाँ पर मन को अनियंतृत नहीं होने देना है नियंतृत करके रखना है उत्तेजना से बचना चाहिए क्रोध से बचना चाहिए और सबसे अच्छा उपाए कि किसी देवी मंदिर में जा करके प्रति दिन माथा टेकने का नियंब बनाना चाहिए मैं रो भाईयों इस महीने का सवभाग्य आपके भाग्य भाव से है कहने का आशा यह है कि इस महीने आपको भाग्य का प्रबल सहयोग मिलेगा कुछ ऐसे काम जिनकी आप उम्मीद छोड़ चुके थे वो भी पूरे हो जाएंगे और चैलेंज आपका तृतिय भाव से है तृतिय भाव क्या है? आपकी इच्छाओं का है आपके पराक्रम का है, आपके एफर्ट्स का है, आपके मित्रों का है, आपके परोशियों का है तो वहाँ पर आपको विशेश ध्यान देने की जरुवत अपने भाई बंधूँओं पर, अपने परोशियों पर, अपने एफर्ट्स पर, अपने पराक्रम पर इंटरनेट पर सोशल मेडिया पर कम्मिनिकेशन पर ध्यान देने की जुरूत और यहां अगर ध्यान दे लेंगे और इस फिल्ड को सुधार लेंगे तो यह नवम्मर का माह आपकी हर इच्छा पूरी करने में सच्छम होगा मैं रोवायो सुभ तारीख है की चर्चा कर लें रोवायो इस महिने की सुभ तारीख है चार दो, चार, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, एक्किस, बाइस, तेज, अठाइस, और उनतिस यह सुभ तारीख है और असुभ तारीख है चार, छे, साथ, आठ, नौ, ग्यारा 16, 17, 18, 19, 26 और 27 यह सुभ तारीख है मैं रोवायो आप सुखी रहें, समर्द रहें इसी मंगल मई कामना के साथ मैं पढ़िद दिनेश नारायन पांडे आपसे विदा लेता हूँ प्रेम से बोलिए, जै माता की